हेलो दोस्तों, Stenohelppp में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको दो दिन पहले की अपनी वीडियो में बताया था parliament reporter के बारे में, जिसमें हमने आपको उसकी थोड़ा सा उसका व्यू दिखाया था कि parliament reporter क्या होता है, क्या उसकी प्रोफाइल होती है। उसी वीडियो को आगे बढ़ाने के लिए parliament reporter की सीरीज में हम लेके आए हैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन और कंप्लीट एनालिसिस, क्या होगा parliamentary reporter, कितनी उसकी सैलरी होगी, क्या उसकी जॉब प्रोफाइल होगी, क्या-क्या फैसिलिटीज आपको वहाँ मिलेंगी, क्या क्या सुविधाएँ आप वहाँ से ग्रहण कर सकते हैं, इन सब की जानकारी, क्या आपके परिवार को उससे फायदा होगा, क्या आपको वहाँ कितना वर्कलोड होगा, इस सब की जानकारी आपको हमारी इस वीडियो में मिलेगी। दोस्तों, इस parliamentary reporter की पोस्ट को पाने के लिए हमने एक नई सीरीज चलाई है Advance stenographer के नाम से, जिसमें हम आपको अपनी स्पीड को कैसे 80 टू 100, 100 टू 120, 120 टू 140 लेके जाएं, इसकी पूरी जानकारी हमने आपको दी है। हम उस वीडियो की सीरीज को लगातार आगे बढ़ाएंगे, उसमें हम नए नए अपडेट देंगे। उस सीरीज को आप जरूर देखिएगा, उसकी लिंक हमने आपको प्रोवाइड करा रखी है नीचे डिस्क्रिप्शन में। आपने थंबनेल में भी पढ़ लिया है कि parliament reporter complete information, कितनी सैलरी मिलेगी, वाह कितनी सारी फैसिलिटीज मिलेंगी, ऑल द थिंग्स हम इस वीडियो में जानेंगे क्या-क्या हमें मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको कुछ अपने चैनल के बारे में बता दूं। इस चैनल के माध्यम से आपको विभिन्न प्रकार की डिक्टेशंस मिल जाएंगी। अभी हम हिंदी की डिक्टेशन प्रोवाइड करा रहे हैं, कुछ दिनों में हम आपको English की डिक्टेशन प्रोवाइड कराएंगे। और जो हमारी एडवांस सीरीज है उसमें हमने English stenographer के लिए भी एडवांस आउटलाइन प्रोवाइड करानी स्टार्ट कर दी है, तो आप उसे भी जरूर देखिएगा अगर आप English stenographer हैं तो। और अगर आप हमारे WhatsApp group से जुड़ना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी हमने आपको प्रोवाइड करा रखी है, आप उससे जुड़ सकते हैं। और अगर आप हमारे telegram group से जुड़ना चाहते हैं हिंदी मीडियम वाले, तो हिंदी मीडियम वाले उनकी लिंक अलग है, और English मीडियम वालों के लिए भी हमने टेलीग्राम में एक चैनल खोला है, उससे भी आप जुड़ सकते हैं। तो <clears throat> आप इन सब चैनल से जुड़ सकते हैं। हमारी यूजफुल जो प्लेलिस्ट है आप उससे भी अपने आप को कनेक्ट कर सकते हैं, उसकी लिंक हमने आपको पूरी नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा रखी है। अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को, जिसमें parliament reporter की हम कंप्लीट इंफॉर्मेशन को आपको बताएंगे। तो दोस्तों, जो हमारे पास ये पीडीएफ है वो हमने डाउनलोड करी है पार्लियामेंट की साइट से, और पार्लियामेंट की साइट में जो नोटिफिकेशन आया था ये था 2017 का नोटिफिकेशन। 2017 के बाद शायद अब तक 2019 अब एंड है, तब तक कोई नया नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो आप लगा सकते हैं कि अब आने वाला होगा कुछ टाइम में, क्योंकि दो साल हो चुके हैं, ऐसे आ जाता है दो तीन सालों के बीच में एक बार। तो ये अब इसकी कंप्लीट प्रोफाइल की हम इंफॉर्मेशन के लिए हम आप चलते हैं। Applications are invited, eligible Indian citizens are filling of the vacancies.
ग्रुप ए की पोस्ट आपको ये मिलेगी लोकसभा में। उस टाइम की वैकेंसी की मैं बात करूं तो यूआर के लिए 11 आई थी, ओबीसी के लिए 3 आई थी और एसटी के लिए 2 और एससी के लिए 4 पोस्टें थी। इसमें 10 इंग्लिश स्ट्रीम के लिए और 10 हिंदी स्ट्रीम के लिए था। लेवल 10 की पोस्ट थी डियर, इस चीज़ को नोटिस कर लीजिए। लेवल 10 बहुत बड़ा लेवल होता है, उसमें आपको बहुत सारी सुविधाएं मिलेंगी। अगर आप ग्रेड पे की बात करते हैं तो चौवन सौ ग्रेड पे इसे कह सकते हैं, पे बैंड 3 के अंदर इसे आप इस नए वेतनमान में डाल सकते हैं। इसकी जो एलिजिबिलिटी है उसके बारे में हम आपको बताते हैं। एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन की एज 2017 का जो नोटिफिकेशन था उसके हिसाब से ये था कि इसमें आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में, मतलब आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, आपने चाहे बीएससी करी हो या आपने बीए करा हो या आपने कोई भी बैचलर डिग्री ली हो, आपके पास वो होनी चाहिए, वो आपके लिए सफिशेंट है इस पार्लियामेंट्री रिपोर्टर की जॉब को लेने के लिए। और उसके साथ साथ आपकी शॉर्ट हैंड में जो स्पीड होनी चाहिए वो 160 वर्ड पर मिनट हिंदी या इंग्लिश दोनों के लिए वैकेंसीज आती हैं, तो आप हिंदी वाले हैं या इंग्लिश वाले हैं, आपको 160 पर मिनट की स्पीड इसमें गेन करनी पड़ेगी या वहां पर दिखानी पड़ेगी। एक डिजायरेबल इन्होंने यहाँ पर कंडीशन रखी है, अगर आपके पास है तो इट विल बी बेटर, नहीं है तो भी नो प्रॉब्लम ऑन दैट, ठीक है। तो इसमें इन्होंने लिखा है certificate in computer course recognised by All India Council of Technical Education A I C T, Department of Electronic Accreditation of Computer DOEACC के माध्यम से। अगर आपके पास ओ लेवल का सर्टिफिकेट है या ओ लेवल के समकक्ष कोई भी सर्टिफिकेट है जो इनसे वेरीफाइड है, Council of Technical Education A C T और डोएक से अगर वो वेरीफाइड है तो ये desirable, they will accept that. अब यहाँ पर बात करते हैं, क्योंकि उन्होंने कुछ नोट लिखे हैं उसे पढ़ना बहुत जरूरी है, इसे हम स्टार बना देते हैं क्योंकि they are very important for our recruitment. In case of sufficient number of candidate which requested shorthand are not eligible, अगर इनका कहना है कि अगर शॉर्ट हैंड के जो बंदे हैं, जो बच्चे वहां पहुंचते हैं शॉर्ट हैंड क्वालिफाई करने के बाद, उनके सफिशिएंट नंबर उन्हें नहीं मिलता है, तो उस कंडीशन में 140 शब्द प्रति मिनट की कंसीडर करा जाएगा अपॉइंटमेंट के टाइम पे। अगर 160 की गति से वहां पर बच्चे नहीं मिल पाते हैं तो ये एक सौ सा-, 140 की शब्द प्रति मिनट की गति से एक डिक्टेशन नया टेस्ट लेंगे, उस पर कंसीडर करेंगे। But appointment on the condition that they should qualify, इनका कहने का मतलब है कि 160 शब्द प्रति मिनट की जो गति है वो एक साल के अंदर क्वालिफाई करके दिखाएंगे। कहने का मतलब यह है कि अगर आप रिक्रूटमेंट के टाइम पे अगर उन्हें उस सफिशिएंट नंबर है, जैसे वैकेंसी अगर 10 आई है तो 10 से उन्हें number of total candidate 10 नहीं मिल पाते हैं 160 शब्द प्रति मिनट की गति से, तो वो डिक्टेशन 140 शब्द प्रति मिनट की गति से लेंगे। बट आपको एक 1 ईयर के अंदर 160 की स्पीड गेन करके एक टेस्ट क्वालिफाई करना पड़ेगा, आप कंटिन्यू वो जॉब कर सकेंगे। अगर आप इस जॉब में फेल हो जाते हैं आपको आगे एनुअल इंक्रीमेंट नहीं मिलेगा और आपकी जो कंफर्मेशन है वो भी डिबार्ट कर सकते हैं। दे विल, ये इन पर, उनके ऊपर डिपेंड है वो क्या करते हैं। In case of sufficient number of candidate qualify in written examination as the prescribed standard are not available, Those who do not qualify the examination but obtain not less than 50% of the qualifying in the written test may also be considered for appointment, subject to the condition that they should qualify the written examination as the prescribed standard within a year, failing which they will not be granted annual increment and other. इस, इनका कहने का मतलब है, नोट नंबर 2 है जो ये रिटर्न से रिलेटेड है। अगर रिटर्न में sufficient number of qualify in written examination में बच्चे नहीं मिलते हैं, एक प्रिस्क्राइब्ड स्टैंडर्ड जो भी उन्होंने मानेंगे उस तक बच्चे नहीं आते हैं, तो उसके बाद अगर आपके 50% से ज़्यादा मार्क्स हैं तो आपको भी क्वालिफाई के अंदर ले सकते हैं। It will depend on condition की क्या होता है, उसमें कितने बच्चे होते हैं कितने नहीं होते हैं। इस पर इसमें आप देख सकते हैं they should qualify in written examination prescribed within the failing year. और ये भी आप ध्यान रखिएगा, अपॉइंटमेंट के बाद एक कंडीशन होगी कि आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा इस स्टैंडर्ड को। ये सारी चीज़ें आपने इसमें पढ़ेंगे, आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करा दूँगा, आप पीडीएफ में भी जाके खुद पढ़ सकते हैं। There shall be no time limit with for withholding of increment and deferment of the confirmation in the above cases, and if there is a deferment of the confirmation in the grade, the grant of time scale promotion, promotion shall be deferred. कहने का मतलब है कि यहाँ पर ऐसी कोई टाइम लिमिट नहीं है कि ऐसा होगा या नहीं होगा, बट आपके प्रमोशन पे वेरी कर सकता है कि आपकी क्या, अगर आप एक टेस्ट क्वालिफाई नहीं करते हैं जो उन्होंने नोट दिए हैं उन पे आप इसे देख सकते हैं। अब आगे आते हैं इसकी एज लिमिट की बात। तो एज लिमिट इन्होंने 40 इयर्स मानी है अपर एज लिमिट। तो 40 इयर्स अगर आपकी एज लिमिट इन्होंने मानी है तो आप इसे देख सकते हैं कि इसकी एज की क्या क्वालिफिकेशन ये कहना चाहते हैं। अब हम बात करेंगे इसके सिलेक्शन प्रोसीजर की, कैसा इसका सिलेबस है या सिलेक्शन प्रोसीजर है। तो आइए इसकी बात करते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर में हम देखेंगे eligible candidates will have to appear in stenography test, written test, personal interview at Delhi, New Delhi only. Exact venue will be indicated at the admit card will be issued in the eligible candidate as the following scheme. कहने का मतलब इन्होंने बोला है कि जो एलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे उनको स्टेनो टेस्ट के लिए, फिर रिटन टेस्ट के लिए, फिर पर्सनल इंटरव्यू के लिए न्यू दिल्ली में बुलाया जाएगा या दिल्ली में बुलाया जाएगा। एग्जैक्ट वेन्यू की timing they will indicate in admit card, मतलब एडमिट कार्ड में वो आपको बताएँगे कहाँ पर मिलना है, जो हर टेस्ट में होता है। सबसे पहली स्टेज आती है स्टेनोग्राफर की। स्टेनोग्राफर इसका आप जैसे हम एसएससी की बात करते हैं तो हम पहले रिटर्न देते हैं, मगर इसमें स्टेनोग्राफर फर्स्ट नंबर की स्टेज है। Stenographer test will be 100 marks, dictation in English and Hindi will be at the speed of. देखिए स्टेनोग्राफर का जो टेस्ट होगा वो 100 मार्क्स का आपको वहां पर प्रोवाइड कराया जाएगा। उस 100 मार्क्स में डिक्टेशन आपको हिंदी या इंग्लिश जो आपने लैंग्वेज ऑप्ट करी होगी या चूज करी होगी उसमें आपको डिक्टेशन मिलेगा। पहला जो इनका कॉलम है वो है 160 word per minute of 10 minute dictation during to be transcribed within 1 hour 30 minute, which include 10 minutes of reading of notes in case of English stenography test and 1 hour 55 minute which includes 10 minutes of reading of notes in case of Hindi stenographer test. Hindi वाले बच्चों को मैं इसमें समझा देता हूं इन्होंने क्या लिखा है। इन्होंने लिखा है 160 शब्द प्रति मिनट की गति से 10 मिनट की ड्यूरेशन का एक डिक्टेशन होगा जिसको आपको 1 घंटे 30 मिनट में कंप्लीट ट्रांसक्रिप्ट करके उन्हें दे देना है, टाइप करके दे देना है। इस 1 घंटे 30 मिनट में आपका 10 मिनट रीडिंग का भी जुड़ा हुआ है, तो आप ध्यान रखिएगा अगर आप इंग्लिश स्टेनोग्राफर हैं तो आपको 1 घंटे 30 मिनट का टाइम मिलेगा। कहने का मतलब है आपको ट्रांसक्रिप्ट करने के लिए 1 घंटे 20 मिनट का टाइम ही वो देंगे, 10 मिनट आपको रीडिंग का इसमें मिलेगा। और अगर आप हिंदी स्टेनोग्राफर हैं तो आपको 1 घंटे 55 मिनट का टाइम मिलेगा जिसमें 10 मिनट इंक्लूड हैं, मीन्स आपको मिलेंगे 1 घंटा 45 मिनट टाइप करने के लिए, 10 मिनट रीडिंग के लिए। ये हुई पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन आती है 140 शब्द प्रति मिनट की गति से जब डिक्टेशन वो बोलेंगे, 140 शब्द प्रति मिनट की गति से जब डिक्टेशन होगा उस समय आपको 10 मिनट के लिए इंग्लिश स्टेनोग्राफर को 10 मिनट का डिक्टेशन बोला जाएगा, जिसमें आपको टाइम मिलेगा 1 आवर 20 मिनट्स और 20 मिनट में होंगे 10 मिनट इंक्लूड, 10 मिनट में आपको होगा पढ़ना। अगर आप इस 10 मिनट को हटा देते हैं तो आपके पास टाइम बचता है एक मिनट, एक घंटा 10 मिनट का टाइम आपको मिलता है टाइप करने के लिए। इसी तरह का प्रोसीजर होगा हिंदी में, जहां पर आपको मिलेगा एक मिनट, एक सॉरी, एक घंटा 45 मिनट का टाइम जो आपको करना पड़ेगा। इसमें आपका टाइमिंग रीडिंग का भी इंक्लूड होगा, तो आपको मिलेंगे 1 घंटा 35 मिनट टाइप करने के लिए। A candidate will be considered for appointment against the vacancy in that stream English and Hindi only in which he qualifies the stenography test. अगर आप स्टेनोग्राफी टेस्ट क्वालिफाई करते हैं तो आपको अपॉइंटमेंट के लिए कंसीडर कराया जाएगा, मतलब आगे की प्रोसीजर के लिए आपको आगे बढ़ाया जाएगा। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट नोट है, कि not more than five percent error will be allowed to the passing the stenographer. मतलब आपको स्टेनोग्राफी जो टेस्ट होगा उसमें आपको पाँच परसेंट से ज़्यादा एरर नहीं लाने हैं, पाँच परसेंट से ज़्यादा आपको एरर उसमें नहीं लाने हैं। इस बात को आप नोट कर लीजिए कि ये कितना होगा। इसमें आपको इस बात को ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका जो डिक्टेशन है उसमें आपको पाँच परसेंट से ज़्यादा के एरर नहीं लाने, चाहे आप हिंदी के हों इंग्लिश के हों। और इन्होंने यहाँ पर ऐसा मेंशन भी नहीं करा है कि कैटेगरी वाइज एरर का जो परसेंटेज है वो कम या ज़्यादा हो। जैसे एसएससी में रहता है यूआर के लिए कुछ अलग रहता है और कैटेगरीज रिजर्वेशन कैटेगरीज के लिए कुछ अलग रहता है, पर यहाँ पर अभी ऐसा कुछ मेंशन नहीं है। तो be careful about that कि आपको कोई ऐसे error percentage they will clearly showing in in here कि आपको पाँच परसेंट का एरर मिलेगा, जो error will be allowed to passing the stenography, ये सबके लिए ही वैलिड होगा। ऐसा कुछ क्लियरली इन्होंने मेंशन नहीं किया, तो इसे आप देख सकते हैं। उसके बाद की जो आपकी सेकंड स्टेज आएगी उसमें होगा आपका पहले रिटर्न टेस्ट आपका निकलेगा, उसमें आप देखेंगे only those candidates who qualify the stenography test will be called for written test. ये देखिए, मगर जैसा आपने अगर स्टेनोग्राफी टेस्ट क्वालिफाई कर दिया है तो आपको आगे रिटर्न टेस्ट के लिए टाइप सेकंड के लिए बुलाया जाएगा। जैसे आप देखेंगे स्टेनोग्राफ एसएससी में पहले रिटर्न होता है फिर स्टेनो होता है, मगर parliamentary reporter में पहले आपका स्किल होगा फिर आपका रिटर्न होगा। वहां पर आपका जो सिलेबस है वो सिलेबस का जो प्रोसीजर है वो होगा general knowledge and current affair जो होगी वो 50 मार्क्स की होगी और जनरल इंग्लिश होगी 50 मार्क्स की। मतलब कहने का मतलब टोटल 100 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा जिसे आपको 50 मिनट में कंप्लीट करना है। सफिशिएंट टाइम है, not a big problem on that. और इनका कहना है नीचे मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन आएंगे, objective consisting of 50 questions in each part. Each part में 50 क्वेश्चंस होंगे, 100 मार्क्स के कम क्वेश्चन होंगे, 100 क्वेश्चन होंगे, मल्टीपल चॉइस बेस्ड क्वेश्चन होंगे। सिलेबस ज़्यादा टफ नहीं है, सिलेबस भी काफ़ी अच्छा है। और स्टेनो के टेस्ट में तो मेरा ऐसा मानना है कि पहले आपको स्किल टेस्ट करा लेना चाहिए, जिससे नॉन एलिजिबल कैंडिडेट्स अपने आप ही रिमूव हो जाएं। जिन्हें स्टेनो आती नहीं वो खाली भर के मेरिट बढ़ा देते हैं, इसलिए इन्हें नहीं करना। ये सही प्रोसीजर है कि पहले आप स्किल टेस्ट करा रहे हैं, उसके बाद आप इसका रिटर्न टेस्ट कराते हैं। अगर आपके क्या सुझाव है कमेंट बॉक्स में जरूर इसके बारे में लिखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Candidates are qualify in each part in the requested industry. इन्होंने बोला है कि जो आपका इन्होंने यहाँ पर लिखा है 100 मार्क्स को आपको ईच जो भी इनके 50-50 है उनके कट ऑफ ये मेंशन करेंगे, वहां आपको दोनों में सेपरेटली क्वालिफाई करना पड़ेगा, ये इन्होंने लिखा है। इसके बाद द मिनिमम कट ऑफ इन्होंने यहाँ पर लिखाई है। यहाँ पर इन्होंने मेंशन करा है कि आपकी जो कंडीशंस हैं यूआर के लिए उन्होंने साफ-साफ मेंशन करा है कि यूआर को 50% से ज़्यादा मार्क्स लाने पड़ेंगे तब वो क्वालिफाई माने जाएंगे। एक वो परफॉर्मा जो उन्होंने बनाया है अब वो कट ऑफ कितनी जाती है उस पर तो निर्भर करता ही है, मगर अगर एट द लास्ट अगर कुछ नहीं होता है तो 50% से ज़्यादा आपके होने चाहिए, तब क्या पता आपको कॉल आ जाए अगर नंबर ऑफ कैंडिडेट उतने नहीं मिल पाए, जैसे मैंने आपको पहले बताया। अगर आप ओबीसी हैं तो आपको मार्क्स चाहिए 45%, और अगर आप एससी या एसटी हैं तो आपको चाहिए 40%। जो भी हम आपको ये सारी चीज़ें बता रहे हैं, ये सारी चीज़ें हमने 2017 के नोटिफिकेशन से आपको बता रहे हैं। नोटिस, नोटिफिकेशन का परफॉर्मा लगभग सेम ही रहता है, तो इसमें ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है, इसके हिसाब से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। The marks secured by the candidate in the written exam will not be counted while preparing in the final selection list. आप कितने भी मार्क्स लाते हैं, ये ऐसा कोई क्वालिफाई साइन जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी उसमें इन्होंने लिखा है कि काउंट नहीं किया जाएगा। अच्छी बात है, आप देख सकते हैं ऐसा कोई मेंशन नहीं होगा। The marks secured by the candidate in the written test will not be counted while recruitment के टाइम पे इसके कोई इसे काउंट नहीं करेंगे। अब हम बात करते हैं इसकी थर्ड स्टेज की, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेज भी है। इसमें आपको पर्सनल इंटरव्यू आपका लिया जाएगा। उस पर्सनल इंटरव्यू में क्या है इसके बारे में पढ़ते हैं। Only those candidate who secure the minimum prescribed marks in the written test will be called it for personal interview. एक मिनिमम प्रिस्क्राइब्ड मार्क्स का जो गेटअप है, अगर आपने उसे क्वालिफाई कर लिया है तो आपको पर्सनल के लिए इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा। Personal interview will carry 10 marks, ये 10 मार्क्स कैरी करेंगे। Candidates will have to secure minimum qualify marks in the personal interview, that is 50, 40, 45 and 40 vacancies in UR and कैसे respective. इसमें भी इन्होंने जो क्राइटेरिया माना है वो सेम माना है कि आपको 10 मार्क्स का होगा तो आपको 50% मार्क्स यूआर के लिए, 45% मार्क्स ओबीसी के लिए और एससी एसटी के लिए आपको 40% मार्क्स इसमें लाने पड़ेंगे। The SC and ST OBC candidate availing the benefit of their category for qualifying any stage of examination including written test or any in age will not be entitled to occupy UR vacancy. तो अब इसे नोटिफाई इन्होंने करा हुआ है कि अगर आप S C, S T, OBC के कैंडिडेट हैं, अगर आप बेनिफिट ले रहे हैं of their category for qualifying any stage, अगर आप बेनिफिट ले रहे हैं अपने रिजर्वेशन का, तो अगर आप किसी भी स्टेज को क्वालिफाई कर रहे हैं इंक्लूडिंग रिटन टेस्ट और एज में, तो आप यूआर की सीट को नहीं ले सकते हैं। मतलब जैसे आप देख रहे हैं एसएससी में होता है कि अगर आपके मार्क्स ज़्यादा हैं यूआर से तो आप यूआर की कैटेगरी में माने जाते हैं, मगर यहाँ पर आप यूआर की कैटेगरी को नहीं लेंगे, आप अपनी ही कैटेगरी में लेंगे अगर आप रिजर्वेशन लेना चाह रहे हैं। From against the candidate who qualify the personal interview the merit order of the candidate exam. अगर आपने पर्सनल इंटरव्यू क्लियर कर दिया उसके बाद मेरिट किस बेस पे बनेगी वो देखते हैं, पूरा प्रोसीजर क्या है आगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे बढ़ते हैं।
फ्रॉम द इसके बाद की हम बात करेंगे the candidates who qualify stenography test at the speed of 160 per minute, written test and personal interview in the merit order, the position of the ST, ST, OBC and general candidates will be fixed on the basis of their performance in the stenography test and personal interview. कहने का मतलब है ऊपर मेंशन भी करा था, रिटन टेस्ट आपका कहीं पर मायने नहीं रखेगा, सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। जैसे एसएससी में स्टेनो का स्किल क्वालिफाई करते हैं, वैसे ही यहाँ पर रिटन टेस्ट को क्वालिफाई करना है। यहाँ पर नंबर किसके जुड़ेंगे? नंबर जुड़ेंगे स्टेनोग्राफी के और आपका पर्सनल इंटरव्यू के। इन दोनों पे मार्क्स पे बेस होके अगर आप 160 क्लियर कर देते हैं, उसके आधार पे मेरिट बनेगी, आपकी कैटेगरी वाइज मेरिट बन जाएगी। जिस भी कैटेगरी से आपने फॉर्म फिल करा था, आपके जो पर्सनल इंटरव्यू और स्टेनोग्राफी में जितने मार्क्स आए हैं उसके बेस पे आपकी मेरिट बन जाएगी। अगर 160 की वैकेंसी 160 वर्ड पर मिनट की गति से करने पर बच्चे सफिशिएंट अमाउंट पे नहीं मिलते हैं, तब क्या होगा? तब की कंडीशन ये होगी, in the case of some vacancies remain unfilled, the candidate who qualify stenography test at the speed of 160 and personal interview but do not do not qualify the written test. अब बुलाया जाएगा उन बच्चों को जिन्होंने क्वालिफाई नहीं करा है रिटन टेस्ट। उन बच्चों ने आपका इंटरव्यू तो क्वालिफाई कर दिया और स्किल भी क्वालिफाई कर दिया, मगर रिटन टेस्ट वो क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं, तो उन बच्चों को बुलाया जाएगा आपके मेरिट में। उसमें है in the merit order the position of S T, OBC and general candidates who do not qualify written test and those S T and OBC candidate qualify in written test at the standard prescribed for their respective respective category and further vacancies in their respective category are not available will be fixed on the basis of their performance in stenography test and personal interview. इनका कहने का मतलब है आपके अगर इस रिटर्न में अच्छे मार्क्स नहीं है तो आपको जो स्टेनोग्राफी टेस्ट और पर्सनल इंटरव्यू है उसके बेस पे आपको फिक्सेशन दिया जाएगा, उसके बेस पे ही आपकी रैंकिंग बनाई जाएगी। Such candidates and also those S T and S T OBC candidate who secure minimum 12 marks in each component and 25 marks in aggregate in the written test and are declared qualified against UR vacancy will be required to qualify written test general standards. आपको जनरल के अकॉर्डिंग भी अपने आप को रिटर्न को क्वालिफाई करना पड़ेगा। ये सारी बातें इन्होंने लिखी हैं, इसकी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कराऊँगा अभी डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से ले सकते हैं या आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले लीजिएगा, वहाँ पर आपको दोनों ग्रुपों में मैं दे दूँगा, English stenographer हो या hindi stenographer हो, वहाँ से आप क्लियरली खुद पढ़ के देख सकते हैं। In case of some vacancy remain unfilled, अगर फिर भी वैकेंसीज अनफिल्डेड रहती हैं तब आपको 140 शब्द प्रति मिनट की गति से वहाँ बुलाया जाएगा। 140 शब्द प्रति मिनट की गति वाला बंदा वहाँ पर उसको स्किल के लिए बुलाया जाएगा, वो उसको स्किल में देख सकता है। पर्सनल इंटरव्यू उसके बाद इन द मेरिट ऑर्डर होगा। The position of S T S T candidate will be fixed on the basis of their performance. Same वही बात है कि आपकी जो परफॉर्मेंस है वो वहाँ पर वैलिड की जाएगी, स्टेनोग्राफी टेस्ट और पर्सनल इंटरव्यू के बेस पे देखी जाएगी, उसे आप देख सकते हैं। In case of some vacancy will remain unfilled, the candidate who qualify the stenography test at the speed of 140 word per minute and personal interview but did not qualify the written test. Same वही बात है जो एक सौ सिक्सटी में थी, आप इसको क्लियरली पढ़ सकते हैं। हम इससे आगे की बात पढ़ेंगे। अब आगे क्या है, इससे आगे की चीज़ है हाउ टू अप्लाई ये तो नॉर्मल सी बात है, जब प्रोसीजर आएगा तब हम आपको बता देंगे कैसे अप्लाई करें, कौन सी साइट से करें। Eligible candidate have to apply in type written form of web post in the English है। एक प्रिस्क्राइब फॉर्मेट दिया है, उसमें आप हिंदी या इंग्लिश में इसे टाइप करके भरेंगे। टाइप मतलब ऑनलाइन नहीं फिल होगा शायद उस टाइम पर, अभी पता नहीं अब नोट नए नोटिफिकेशन में क्या होता है। परफॉर्मा दिया है परफॉर्मा में आपको सब प्रॉपर तरीके से इस सबमिशन को पूरा इस joint recruitment cell room number thirty one इस जगह पे आपको इसको वाया सेंड कर देना है, वाया स्पीड पोस्ट या किसी भी पोस्ट से आप भेज सकते हैं। इसका प्रिस्क्राइब फॉर्मेट आपको दिखाया जाएगा, एलिजिबल क्वालिफिकेशन उसके हिसाब से दिए, एज रिलैक्सेशन आप पढ़ सकते हैं, किसको कहाँ पर कौन सी एज रिलैक्सेशन मिली है, इस सब की पूरी जानकारी आपको मिलेगी। ओबीसी कैंडिडेट कास्ट सर्टिफिकेट के बारे में भी पूरा बताया है, आप इनकी साइड में देख सकते हैं कौन कौन सी कास्ट को कौन कौन से में लिस्ट में जो अवेलेबल है वो कास्ट ही सेंटर अपने को मानेगा। तो इसकी आप पूरी जानकारी इस साइड में देख सकते हैं, social justice dot N I C dot in, आपको सब चीज़ की वहाँ पर मिल जाएगी। ये पुराना नोटिफिकेशन है तो डेट सारी जो डिग्री है या कुछ भी सर्टिफिकेट और डॉक्यूमेंट सब आपको कुछ अब तो अपडेट होकर आएंगे, तो आप इस चीज़ को देख सकते हैं। ये सारी आप पूरी प्रोसीजर है। इसमें देखिए आपको यहाँ पर पार्लियामेंट, इसका एप्लीकेशन फॉर्म इस टाइप का है, Parliament of India junior sorry joint recruitment cell application format ये पूरा आपको प्रोवाइड करा रखा है। इसे आप जब आएगी नोटिफिकेशन हम आपको जरूर बताएंगे कि इसके बारे में कैसे फिल करना है और क्या आगे की प्रोसीजर होगी। तो दोस्तों हमने आपको ये पूरा प्रोसीजर बताया parliament reporter का। आशा करता हूँ आपको समझ में जरूर आया होगा, चाहे आप English stenographer या hindi stenographer हो, दोनों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये पोस्ट है। आप अपना अपना फ्यूचर सिक्योर करना चाहते हैं तो हमारे चैनल से जुड़िए। हमारे चैनल का मकसद यही है कि आपको ऐसी जॉब प्रोवाइड करा जाए जो अपने आपके सपनों को साकार करे। ये हमें डिपेंड नहीं करता कि ये वीडियो दो लोग देखें या चार लोग देखें, हम आपके लिए मेहनत करते रहेंगे और आपका प्रयास सफलता आपकी होगी। हम आपके साथ प्रयास करते रहेंगे। Thank you so much. इसी तरह हमारे चैनल के साथ बढ़े रहें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि हमारी आने वाली नई वीडियोस की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। इस चैनल को शेयर करें। Thank you so much. All the best for your exam. Thank you.